Hello dear friends, welcome back to Ayushmaan homeopathy. मैं dr Punita Soni आप सबका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, सर्दियों का मौसम आते ही सबसे ज्यादा ट्रबल या वरी का जो इश्यू देखने को मिलता है वो है सर्दी, खांसी, जुकाम, cold, cough, fever, asthma, respiratory symptoms, इन सब का अचानक से एकदम से बहुत ज्यादा बढ़ जाना। और खासकर जिन घरों में बच्चे हैं और जिनको बार-बार ऐसी ट्रबल्स होती हैं, वहां पे माँ-बाप सर्दियों के मौसम में बहुत चिंतित रहते हैं और हर वक्त डॉक्टरों के चक्कर ही लगाते रहते हैं। homeopathy में कई दवाइयां ऐसी खास बनाई गई हैं जो कि इन ट्रबल से बहुत जल्दी और अचूक इलाज प्रदान करती हैं। आज ऐसी ही एक रामबाण औषधि, एक अचूक दवाई मैं आपके लिए लेकर आई हूं जो कि अब जो मौसम है, जो सर्दियां एकदम आ रही हैं, इस मौसम में बहुत ही ज्यादा कारगर साबित होगी और इसे आपको अपने घर में जरूर रखना चाहिए, जिससे कि बच्चों के केस में, बड़ों के केस में, सब सिचुएशंस में आप रेस्पिरेटरी ट्रबल्स को बहुत आसानी से ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव है क्योंकि सर्दी का मौसम आ गया है और अब हमें बहुत ही ज्यादा जागरूक होने की जरूरत है। आइए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे आने वाला है एक छोटा सा लेकिन बड़े काम का नुस्खा जो कि सर्दियों के मौसम में आपके लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद साबित होगा। वीडियो को अंत तक देखते रहिए, मेरे साथ बने रहिए। अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों, आज हम जिस दवाई के बारे में बात करने वाले हैं वो स्पेसिफिकली विंटर्स के मौसम में जो सर्दियां आ रही हैं, ड्राई कोल्ड वेदर के लिए और ठंडी हवाओं से होने वाली कंप्लेंट्स के लिए, साथ के साथ फर्स्ट स्टेज डिजीजेस के लिए एक रामबाण औषधि के रूप में जानी जाती है। आज हम बात करने वाले हैं aconite napellus के बारे में। homeopathy की ये एक ऐसी औषधि, एक ऐसी दवा मैं कहूंगी जो कि cold cough fever ही नहीं और भी बहुत सारी कंप्लेंट्स में जादुई तरीके से काम करती है, बशर्ते कि कुछ कंडीशंस पूरी हो सके। क्या conditions? Number one, acuteness of symptoms. Number two, sudden onset of complaints. Number three, violent onset of complaints. अगर थोड़ा सा भी ठंडी हवा की तरफ एक्सपोजर हुआ और विद इन फ्यू मिनट्स या फ्यू आवर्स हम कहते हैं एकदम से सर्दी लग गई, जुकाम हो गया, खांसी आनी शुरू हो गई या बुखार हो गया या अस्थमा की कंप्लेंट्स बढ़ गई, ब्रोंकस में कुछ प्रॉब्लम्स आ गई, ब्रोंकाइटिस की कंप्लेंट्स बढ़ गई, तो उन सिचुएशंस में aconite napellus बहुत ही शानदार दवाई है। First stage of all complaints में एक्यूटनेस ऑफ सिम्टम्स को देखते हुए एकोनाइट जब भी दी जाती है तो वो बहुत ही असरदार होती है और बहुत अच्छे रिजल्ट्स भी देती है। आइए जानते हैं कि हम कैसे परखेंगे कि ये एकोनाइट का पेशेंट है, हमें ये एकोनाइट प्रिस्क्राइब करनी है।
दोस्तों, एक्यूट और सडन ऑनसेट यानी एकदम से आने वाली कंप्लेंट्स के साथ साथ अगर हमें बच्चे में या बड़े में एकदम से फिजिकल एंड मेंटल रेस्टलेसनेस देखने को मिलती है, यानी कि सर्दी जुकाम या बुखार या अस्थमा कोई भी ऐसी ट्रबल उसमें हुई है और वो physically as well as mentally बहुत बेचैन, बहुत डरा हुआ, बहुत घबराहट फील कर रहा है, रेस्टलेसनेस एंड एंजाइटी, साथ में कुछ उदासी सी महसूस कर रहा है, बच्चा है तो वो बिल्कुल टच भी नहीं करने देगा किसी को भी खुद को। अगर ऐसी कोई मेंटल सिचुएशंस भी हमें देखने को मिलती हैं तो वहां पर एकोनाइट बहुत ही अच्छे तरीके से काम करती है। दोस्तों, एक बात की हमेशा ध्यान रखिए जो कि मैंने अभी अभी बताई कि एकोनाइट एक्यूट सिचुएशंस में ही काम करती हैं। तो अगर बच्चों में क्रॉनिक allergy की प्रॉब्लम है कि हर सीजनल चेंज में या थोड़ा सा भी मौसम पलटे, एकदम से ठंड या बरसात आए और उसको cold cough या fever हो जाए, तो उन सिचुएशंस में सेल्फ मेडिकेशन करके एकोनाइट बिल्कुल नहीं देनी है। वहां पर होम्योपैथिक फिजिशियन हमेशा बच्चे की पूरी केस टेकिंग लेगा, कॉन्स्टिट्यूशनल सिम्टम्स एंड साइंस लेगा और उसके बाद में एक प्रॉपर सिमिलिमम, एक प्रॉपर मेडिसिन आपके बच्चे को प्रिस्क्राइब करेगा। यहाँ पर हम सिर्फ बात कर रहे हैं एकोनाइट उस संदर्भ में कि जब वॉयलेंटली एक्यूटली किसी में भी एकदम कंप्लेन्स आती हैं, वो allergy का पेशेंट या क्रॉनिक प्रॉब्लम्स का पेशेंट नहीं होना चाहिए, तो हम घर पर बैठे हुए ही अपने पास कौन सी दवाइयां रख सकते हैं। ये पॉइंट मैंने आज इसलिए लिया है क्योंकि हमेशा ध्यान रखना है कि सेल्फ मेडिकेशन इज डेंजरस। ये वीडियोस हम आपकी इंफॉर्मेशन, आपकी नॉलेज के लिए बनाते हैं, लेकिन कोई भी दवा लेने से पहले आप हमसे डायरेक्टली कांटेक्ट जरूर कीजिए, डबल चेक जरूर करवाइए, कंफर्म जरूर करवाइए। आइए अब मैं आपको एकोनाइट के coryza यानी कि कोल्ड जुकाम के सिम्टम्स के बारे में बताती हूँ। अगर ठंडी हवा लगते ही एकदम से, चाहे नाक बंद हो, उसमें से बहुत हल्का स्कैंटी डिस्चार्ज निकल रहा हो जो कि वाटरी हो, पानी निकल रहा हो लेकिन वाटरी गाढ़ा नहीं होगा, थिक नहीं होगा, या फिर नाक बिल्कुल ड्राई ही है लेकिन बच्चे को बार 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 स्नीजिंग, छींकें आती जा रही हैं, उन सिचुएशंस में एकोनाइट बहुत अच्छा काम करती है। बच्चे की पानी की प्यास, थर्स्ट इंक्रीज्ड मिलेगी आपको, बार बार पानी पिएगा और साथ में बहुत ज्यादा बेचैन और बहुत ज्यादा रेस्टलेस बच्चा होगा। उस बच्चे का चेहरा भी थोड़ा सा टिपिकल होगा, रेड हॉट चेहरा उस बच्चे का देखने को मिलता है और साथ ही में एंजाइटी तो डेफिनेटली मार्क्ड है ही है। लेफ्ट साइड में बच्चा पेन की शिकायत भी कर सकता है। अगर हम उसकी थ्रोट की जांच करें तो वहां भी हमें कंजेशन, रेडनेस, टॉन्सिल्स का इन्फ्लेम्ड होना साथ में देखने को मिलता है। दोस्तों, एकोनाइट में एक और बहुत ही खास सिम्टम है ड्राइनेस, यानी कि बहुत ज्यादा बलगम या बहुत ज्यादा स्प्यूटम या बहुत ज्यादा नेजल डिस्चार्ज नहीं देखने को मिलेगा। ये ड्राई करता है म्यूकस मेम्ब्रेन्स को और इसलिए बच्चे का मुंह या बड़े का मुंह सूखा हुआ होगा। वो बोलेगा कि मेरा मुंह बार बार सूख रहा है और साथ ही जो कफ होगा वो भी बहुत ड्राई होगा, हैकिंग कफ होगा, लाउड कफ होगा, तेज आवाज आएगी और साथ ही सांस लेने में, ब्रीदिंग में लेबर लगाना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, ऐसा लगेगा कि बहुत मुश्किल हो रही है सांस लेने में। अगर ऐसी सिचुएशंस के साथ आपको एंजाइटी, रेस्टलेसनेस देखने को मिले तो बिना कुछ सोचे हुए हम एकोनाइट प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। आइए दोस्तों, अब मैं स्पेसिफिक सिम्टम्स बताती हूँ कि एकोनाइट का fever कैसा होता है। एकोनाइट के fever के सिम्टम्स की बात करें तो हमें ध्यान रखना है कि जो फर्स्ट स्टेज होगी जिसमें कि बुखार चढ़ेगा वो बिल्कुल ड्राई सिचुएशन होगी, यानी कि बॉडी जो है वो बिल्कुल ड्राई फील होगी, प्यास लगेगी, मुंह सूखेगा और साथ में लाल फेस बच्चे का देखने को मिल सकता है। और जब पसीना आएगा बच्चे को तो वो कोल्ड स्वेट होगा, बिल्कुल उसकी पूरी स्किन आपको एकदम आइसी कोल्ड, बर्फ की तरह ठंडी महसूस होगी। ये बुखार उतरने के बाद पसीने आने की सिचुएशन मैं आपको बता रही हूँ। इन सिचुएशंस के साथ साथ हमेशा ही थर्स्टलेसनेस, रेस्टलेसनेस और मेंटल एंजाइटी, वो घबराहट, वो डर साथ में आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा। fever जो है वो एग्रवेट होता है रात के समय, यानी कि इवनिंग से बाद जब बच्चा बेड पर जाता है या बड़ा भी जब सोने के लिए जाता है तो fever बढ़ता जाता है और नाइट के समय खासकर सारी कंप्लेन्ट्स एग्रवेट हो जाती हैं, लेकिन थोड़ा सा आराम बेटर फील होता है ओपन में, खुले में, वार्म रूम में, गर्म कमरे में हमेशा बहुत ज्यादा घबराहट और बेचैनी बढ़ेगी ही और बेटर फील नहीं होगा। कोल्ड fever और कोल्ड स्वेट को हमेशा ही ध्यान रखिए। तो दोस्तों, ये cold cough fever के कुछ सिम्टम्स हैं जो कि एकोनाइट में बहुत ही ज्यादा मार्क्ड हैं। आज ही एकोनाइट लेकर आनी है और अपने पास जरूर रखनी है, क्योंकि थोड़ा सा भी ठंडा एक्सपोजर होते ही कुछ एकदम ठंडा पीने में आ गया इस मौसम में, या ठंडी हवा लग गई, बच्चे ने कैप नहीं लगाई हुई थी, या जैसे हम लोग बाहर आ, बाहर से घर वापस आते हैं और अगर हमारे कान खुले थे, हमने प्रॉपरली कवर नहीं किया, स्वेटर नहीं पहनी और उसके इमीडिएटली आते ही छींके शुरू हो जाए, खांसी आना शुरू हो जाए या fever चढ़ जाए एकदम से, या आपकी रेस्पिरेटरी सिम्टम्स बदल जाए, बढ़ जाए, तो आपको एकोनाइट इमीडिएटली लेनी है। कैसे लेनी है? आप टेन टेन ड्रॉप्स थोड़े से पानी में मिलाकर हर आधे आधे घंटे में चार खुराक ले लीजिए इमीडिएटली, और उसके बाद अगले दो दिनों तक तीन खुराक ऐसे ही लेनी है, टेन टेन ड्रॉप्स की थोड़े से पानी में मिलाकर। इसी के साथ में आपको ध्यान ये रखना होगा कि आप गर्म पानी पीजिए जितना भी आप पी सकते हैं, स्टीम लीजिए। इन सब सिचुएशंस में आपको कफ और कोल्ड से बहुत ही ज्यादा आराम मिलेगा। आइए अब आपको बताती हूँ एक छोटा सा लेकिन बहुत ज्यादा काम का नुस्खा। का छोटा सा लेकिन बड़े काम का नुस्खा एक ऐसा नुस्खा है जो मैं सालों से अपनी क्लिनिकल प्रैक्टिस में अपना रही हूँ। छोटे बच्चों से लेके बड़े बुजुर्ग तक सबको मैंने दवाइयों के साथ ये होम रेमेडीज बताई है और मुझे हमेशा हंड्रेड परसेंट मैजिकल रिजल्ट्स देखने को मिले हैं। दो बातें आज मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगी। नंबर वन, जब भी आपको cold cough ऐसी सिचुएशंस हो, रेस्पिरेटरी ट्रबल्स हो, आप एक ग्लास पानी को गर्म कीजिए। बहुत ज्यादा उबालना या बहुत ज्यादा गर्म नहीं करना है, ल्यूकवार्म कहते हैं, वो कीजिए।
उसमें एक से डेढ़ चम्मच शहद का डालिए और एक एक सिप करके उसको पीजिए। कभी भी बहुत तेज उबलते हुए पानी में हनी या शहद बिल्कुल नहीं डालना चाहिए, क्योंकि उससे हनी की जो प्रॉपर्टीज होती हैं वो खत्म हो जाती हैं। तो lukewarm water is the best. दूसरा नुस्खा कहता है कि आपको थोड़ा सा अदरक लेना है, उसका रस निकाल लीजिए, चार पांच तुलसी के पत्ते लेने हैं और तीन चार काली मिर्च लेनी है। इन सबकी चाय या काढ़ा जिसे कहते हैं वो बनाइए और थोड़ा सा ठंडा हो जाने के बाद में एक चम्मच शहद मिलाकर वो आप बच्चे को दीजिए या आप खुद भी लीजिए। अगर आप दिन में दो बार ऐसा करते हैं, साथ में दो बार ही गर्म पानी वाला नुस्खा ट्राई करते हैं, तो यकीन मानिए बहुत जल्दी जो पांच से छह दिन सात दिन लगते हैं cold cough fever को ठीक होने में, आप आधे वक्त में ही इन सिचुएशंस को ठीक कर पाएंगे। दोस्तों, आज मैंने एक्यूट सिम्टम्स के बेसिस पर आपसे एकोनाइट और होम रेमेडीज की बात की है, क्योंकि ये मौसम सर्दियों का सर्द मौसम बहुत और भी कंप्लेंट्स लेकर आता है। मैं आगे आने वाली वीडियोस में आपको और बहुत सारी अच्छी जानकारियां देती रहूंगी। मेरे सब्सक्राइबर्स बहुत जल्दी बढ़े हैं, आप लोगों का बहुत प्यार और विश्वास मुझे देखने को मिल रहा है। बहुत जेन्युइन और अच्छे सब्सक्राइबर्स मुझे मिल रहे हैं, मुझे इस बात की बहुत ज्यादा खुशी है जो सब वीडियोस को पूरी देखते हैं और मुझे पर्सनली हर बात पर कमेंट करते हैं। Thank you so very much for all the love and support. अपना बहुत ज्यादा ध्यान रखिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए अगर आज आप पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं। Take care, let's meet up soon, bye bye.